नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र करनानी krishna plant care में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज हम नए तरीके से पॉट बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमारे को चाहिए एक प्लास्टिक का पॉट। जैसी डिज़ाइन प्लास्टिक के पॉट के अंदर होगी दोस्तों वैसी ही डिज़ाइन हमारे पॉट के अंदर आ जाएगी। इसके लिए ये ज़रूरी होता है कि दोस्तों नीचे से पॉट छोटा होना चाहिए, चौड़ाई कम होनी चाहिए और ऊपर से थोड़ा बड़ा होना चाहिए ताकि दोस्तों आराम से गमला निकले। और साथ में दोस्तों कोई ऐसी कोई भी आपका पॉट हो जो इसके अंदर डाल सकें, जो फिट आए, तो दोस्तों वैसा भी आप जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है वैसे भी फिट होने वाला आपको एक पॉट चाहिए होता है। और उसके ऊपर हमारे को प्लास्टिक से कवर कर लेना चाहिए। प्लास्टिक से अगर आप कवर नहीं करते हो तो दोस्तों इसके ऊपर तेल लगा सकते हो। अंदर वाला पॉट अगर दोस्तों आपके पास बड़ा हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, बाहर निकल जाएगा। अब हम दोस्तों इस पॉट को अंदर से तेल लगाएंगे जिसके अंदर हमारी हम डाई मान के चल रहे हैं। इसको दोस्तों तेल अच्छे से लगाना है। मैं दोस्तों जो मोटरसाइकिल पे तेल निकलता है काला ख़राब हुआ वो तेल लगा रहा हूँ। आप चाहो तो वैसलीन लगा सकते हो या फिर कोई ऑयल सरसों का तेल या फिर कोकोनट ऑयल भी लगा सकते हो। तेल दोस्तों आपको अच्छे से लगाना है, ज़्यादा ज़्यादा लगाना है ताकि दोस्तों आराम से पॉट निकले। दोस्तों मैं पूरे पॉट पे तेल लगाऊंगा, ऊपर तक हमारे को बढ़ना है तो ऊपर तक हमारे को तेल लगाना है। तेल दोस्तों मैंने लगा लिया है। अब दोस्तों आप सूखी सीमेंट केवल बिना बजरी की दोस्तों इसके ऊपर लगानी है ताकि दोस्तों ये बाहर से चिकना बने और आसानी से निकले। आप ज़्यादा भी लगा सकते हो, कम भी लगा सकते हो, देख सकते हो आप, मैं चारों तरफ से लगा रहा हूँ। फिर इस गमले को घुमाते हुए दोस्तों ये जो है वो सीमेंट अच्छे से सेट कर लेंगे। अब हम दोस्तों सीमेंट का मिक्सचर तैयार करेंगे। उसके लिए दोस्तों तीन भाग आपको बजरी लेना है, एक भाग दोस्तों सीमेंट लेना है और इसको दोस्तों पहले सूखे को अच्छे से मिक्स करना है और फिर पानी डाल के मिक्स करना है। मिक्सचर दोस्तों शुरू के अंदर जो डालते हैं वो थोड़ा गाढ़ा डालते हैं और उसके बाद में पतला डालते हैं। शुरू के अंदर दोस्तों जो बेस बनता है हमारा, जो इसका अंदर का हिस्सा होता है जिसके अंदर हम छेद निकालते हैं, उसको गाढ़ा गाढ़ा मिक्सचर डालेंगे। और दोस्तों इसके खांचे में अच्छे से भरते हुए दोस्तों जितनी आपको फर्श की मोटाई करनी है नीचे का उतना आप कर लीजिए और उसको अच्छे से सेट कर लीजिए। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है मेरे वीडियो को आप पूरा देखा कीजिए ताकि दोस्तों आप अच्छे से समझ में आ सके। दोस्तों मैं एक्स्ट्रा वैसे भी नहीं बोलता हूँ, जो जो ज़रूरी बातें होती है वही बताता हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों पूरा का पूरा अच्छे से सेट हो गया है। बीच में दोस्तों हम छेद निकाल देंगे और छेद के अंदर दोस्तों हम रिवर सैंड जो कि हमारे यहाँ रेतीली मिट्टी होती है वो भर देंगे ताकि दोस्तों इसके अंदर जो छेद है वो बंद नहीं हो सके। छेद निकालने का दोस्तों ये फ़ायदा हो जाता है कि दोस्तों बाद में हमारे को ड्रिल मशीन से छेद निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती और दोस्तों इसके अंदर आराम से जो है वो छेद निकल जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो हमने सैंड डाली है वो आराम से निकल जाएगी, वो पकड़ बिल्कुल भी नहीं करेगी। अब दोस्तों जो पॉट हमने तैयार किया है उसको बीच में रख देंगे, जो कि दोस्तों फर्श के ऊपर होगा, जो कि नीचे इसके सीमेंट रहेगी और ऊपर से दोस्तों इसके अंदर बीच में जो है वो रिवर सैंड जो कि रेतीली मिट्टी है वो डाल देंगे ताकि दोस्तों थोड़ा सा वजन हो जाए, वरना ये दो दोस्तों हम सीमेंट बजरी का मिक्सचर डालेंगे चारों तरफ से तो दोस्तों ये ऊपर उठने लगेगा। तो दोस्तों इसके अंदर धीरे धीरे हमारे को इसमें वजन देते रहना है।
अब दोस्तों मिक्सचर को दोनों साइड से हमारे को डालना है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट चारों तरफ से डालते हुए दोस्तों इसको भरना है। एक साइड से ही डालोगे तो दोस्तों ये पॉट जो है बीच वाला वो टेढ़ा हो जाएगा, तो बराबर बराबर चारों तरफ से डालते रहेंगे। और शुरू में जब डालते हैं दोस्तों पहली बार तो दोस्तों फर्स्ट और लास्ट में डालते हैं, जैसे लेफ्ट और राइट अपोजिट साइड में डालते हैं ताकि दोस्तों बिल्कुल सेट हो जाए। फिर दोस्तों इसको चारों तरफ से भरते रहते हैं और दोस्तों फिर इसको थोड़ा सा हिला के देख लेते हैं ताकि दोस्तों सेट हो जाएगा और चारों तरफ से ऐसे ही भरते रहेंगे तो दोस्तों अपने आप सेट होता रहेगा। मिक्सचर दोस्तों अगर पतला होता है तो दोस्तों सेट अच्छा होता है, हमारे को ज़्यादा हिलाने की ज़रूरत नहीं होती। मिक्सचर को दोस्तों डालते समय थोड़ी थोड़ी देर में जैसे मैं हाथों से हिला रहा हूँ दोस्तों वैसे ही आप भी करते रहिए ताकि दोस्तों ये बिल्कुल सेट हो सके और इसके अंदर दोस्तों एयर पॉकेट नहीं रहे। अगर एयर पॉकेट रहेंगे तो दोस्तों बाद में हमारे को इसको सही करने की नौबत आएगी। अब दोस्तों मेरा पूरा भर चुका है। अब दोस्तों हम करनी या कोई भी साधन की मदद से दोस्तों इसको फिनिशिंग दे देंगे और फिर दोस्तों इसके चारों तरफ हमारे को बलुई मिट्टी डालनी है। बलुई मिट्टी दोस्तों इसके चारों तरफ इसलिए डालते हैं क्योंकि दोस्तों ये जो सीमेंट बजरी का मिक्सचर है वो बिल्कुल गीला है और इसके अंदर जो है चारों तरफ से प्लास्टिक लगा है, अंदर भी प्लास्टिक लगा है, तो दोस्तों इसके अंदर जो मॉइस्चर लेवल है वो कम कैसे होगा, इसके लिए हम चारों तरफ दोस्तों इसके रिवर सैंड लगा देते हैं। रिवर सैंड दोस्तों जब हम इसके अंदर चारों तरफ डालेंगे तो दोस्तों जल्दी गमला सेट होगा, तो इसको बहुत ज़रूरी है डालना। और 10-12 घंटे तक हमारे को ऐसे ही रखना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं रखना है दोस्तों। अगर आप इससे ज़्यादा रखते हो तो दोस्तों ये गमला बिल्कुल टाइट हो जाएगा, फिर निकलने में दिक्कत आएगी। तो इसीलिए हम कम से कम 8 घंटे 9 घंटे बाद में आप कभी भी निकाल सकते हो और मैक्सिमम पीरियड इसका 12 घंटे का होता है। 12 घंटे के बाद में दोस्तों बहुत हार्ड हो जाता है। अब दोस्तों हमारा गमला पूरा तैयार हो गया है। अब हम इसके अंदर चारों तरफ दोस्तों रिवर सैंड लगाएंगे और बीच में भी रिवर सैंड ज़्यादा डालेंगे ताकि दोस्तों पॉट बिल्कुल सेट हो जाए। और दोस्तों आप थोड़ी देर में देखोगे तो आप देखोगे कि पूरी पूरी रिवर सैंड जो हमने सीमेंट बजरी के ऊपर डाली है वो पूरी गिल्ली हो गई है, जिससे दोस्तों फ़ायदा ये होता है जल्दी ये ह्यूमिडिटी जो है उसकी पॉट की कम हो जाएगी और हमारा पॉट सेट हो जाएगा। अब दोस्तों इसके बाद में मैं आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। 8-9 घंटे बाद में दोस्तों आराम से आप इसको निकाल सकते हो। अगर कई बार दोस्तों ये टाइट हो जाता है तो आप आराम से गर्म पानी इसके ऊपर प्लास्टिक के ऊपर डाल के और आराम से निकाल सकते हो। दोस्तों मेरा टाइम हो गया 8 घंटे का और अब मैं इसको पॉट को निकाल रहा हूँ। बीच वाला पॉट दोस्तों आसानी से निकलेगा क्योंकि दोस्तों इसके अंदर मैंने प्लास्टिक लगाया है। पॉट के लिए दोस्तों हम सबसे पहले किनारे की मिट्टी हटाएंगे और दोस्तों बिल्कुल हल्के हाथों से इसको हटाना है ताकि दोस्तों जो भी आप टूल से इसको निकालना चाहते हो उसको ध्यान रखिए कि इसको टच नहीं हो, वरना इसका शेप बिगड़ सकता है। बीच वाला पॉट आप देख सकते हो दोस्तों आराम से निकल रहा है। इसको दोस्तों प्लास्टिक का फ़ायदा ये होता है कि आसानी से निकलता है, यही हम ऑयल लेते तो थोड़ा दोस्तों टाइट हो जाता। अब दोस्तों इसको उल्टा करके और फिर इस पॉट को निकालेंगे। उल्टा करने के बाद में अगर दोस्तों आसानी से पॉट नहीं निकले तो आप इसके ऊपर गर्म पानी डाल दीजिए, बिल्कुल गर्म पानी तेज़ होना चाहिए तो दोस्तों आराम से निकल जाता है। सबसे पहले दोस्तों इसको किनारे को खींचा जाता है थोड़ा थोड़ा, जैसा कि मैं खींच रहा हूँ। अब इसको उल्टा करेंगे और फिर दोस्तों इसको पॉट को निकालेंगे तो आराम से निकल जाएगा।
पॉट को निकालने के बाद में दोस्तों अगर आपके कोई माइनर मिस्टेक है, कोई जैसे छेद वगैरह एयर पॉकेट के कारण से बन गए तो दोस्तों उसको उसी टाइम पे उसको आप सीमेंट, केवल सीमेंट से दोस्तों इसको बंद करना है और फिर दोस्तों इसको चार घंटे के लिए इसको ऐसे ही रखना है। आप देख सकते हो दोस्तों मेरा वाला पॉट बिल्कुल अच्छा बना है, कोई मिस्टेक नहीं है इसके अंदर। अगर माइनर मिस्टेक है तो दोस्तों केवल सीमेंट से इसको भर देना है और फिर दोस्तों इसको ऐसे ही चार घंटे रखना है। इसको ऐसे ही चार घंटे जब ये अच्छे से सूख जाएगा फिर दोस्तों इसको बारह घंटे या दस घंटे के लिए पानी में डुबो के रखना है। फिर दोस्तों इसको चार घंटे के लिए सुखाना और फिर आप इस पर कलर कर सकते हो। आप देख सकते हो दोस्तों मेरा कितना अच्छा पॉट बना है और बहुत ही सस्ती रेट में हमारे घर में तैयार हो जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। इस पॉट के अंदर दोस्तों मेरे को बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कोई भी सुधारने की, जैसे सीमेंट वगैरह लगाने की। एक दोस्तों ये मैंने पहले बनाया था, उसके अंदर जो किनारे है वो थोड़े सही नहीं बने थे, लेकिन इस वाले पॉट के अंदर बिल्कुल अच्छे बने हैं। तो दोस्तों ये था आज का मेरा वीडियो। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.